बहिया आप एक बात बता जिस चोकिदार को आप चोकिदार के नाम से बुला रहे हो जो हमारे मोधी जी थे तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके थे गुजरात के जिनको अमरीका ने बीजा देने से मना कर दिया था आज महरानी विक्टोरिया उनका चोकिदार बन के इंतिजार करती है इनसे बड़ी बात और क्या हो सकती हमारे मोधी जी के लिए भारत के प्रधान मंत्री मानी नरेंदर मोधी जी पूरे देश में एक ससक्त सरकार, विकाद सिल सरकार, पारदर्सी सरकार और एक इमानदा सरकार के रूप में काम किया अब और पांच साल में 140 से ज़्यादा योजने जो लाए है वो गाहों, गरीब, किसान, मजदू, दली, त्वंचित, सब के लिए उनमें सब में गरीब ही जना सेंटर, कल्यान का सेंटर गरीब है, पीछर उसको उतान के लिए पूरी देश आज सुरुचित है, आंतरिक और बारी रूप से बीजी से साब से हर जेगे देश का उन्होंने मान सम्मान बढ़ाया है और वो पूरी वफादारी, पूरी इमानदारी के साथ में इस राश्टी के हित के लिए कारी कर रहे हैं और पूरी मतलब कि देश के सभी बच्चा बच्चा भी उन पे विश्वास और येकीन करता है बिल्कुल हम सारे चोकीदार है मोधी जी के हम अपने आप में एक मोधी जी है और हमारे परवेश वर्भा बहुत सारा विकास कर रहे हैं बहुत अच्छे काम कर रहे हैं आप यह देख रहा है यहाँ एक खुड़ा का धेर हुआ करता था जिनसे इंसान जाने में भी तक्राते थे और आज देख लो यहाँ पे हमारे ग्रे मंत्री राजना सिंग जी आ रहे है इससे बड़ी बात क्या हो सकती है परवेश वर्भा जी के साथ परवेश वर्भा जीवी जो एक सांसत के अंदर में कारी आते हैं उन्होंने बाख़ूबी बहुत अच्छे तरीके से अपने छेतर में किया है परवेश सी बहुत अच्छे सांसद हैं, सांसद की रूप में अपने चेत्र के मुद्दे उठाए, विकास के बहुत बड़े काम कर रहे हैं, अच्छा होस्पिटलिस का हो, अच्छा हो जाए इंद्रा ट्रक्चर का हो, सारे काम अच्छे कर रहे हैं, और इसी काल से हम देख पिसले दो दिन से इलाके में गूंग करके और सबसे मिल रहे हैं उससे 100% बहुत भारी लीड के साथ में जीतेंगे।